नमस्कार, मैं Anita Sharma स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज मैं बताने वाली हूँ कि इस तरह के flower कैसे बनाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये धागा लिया हमने और इसको इस तरह से पकड़ेंगे और उंगलियों पे घुमाएंगे और पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब हम crosia लेके नीचे से निकालेंगे और पीछे वाला धागा हम आगे कर लेंगे, तो ये हमारी मैजिक रिंग बन जाएगी। अब हम इसको यहाँ लॉक कर देंगे मैजिक रिंग को इस तरह से। अब तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई और धागा घुमाया इस पर crosia पर, और इसमें हम पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच, ये पांच बार हमने धागा घुमा लिया। अब इसको हम इस तरह से निकाल देंगे इसमें, और ये हमारे crosia पे दो धागे होने चाहिए। इसमें से फिर हम इस तरह से निकाल देंगे धागा घुमा के। अब हम इसके ऊपर तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चैन बनाई। और ये जो हमारे दिख रहे हैं यहाँ इस चैन में से, और जो दो धागे थे crosia पे उनमें से और इसमें से निकाल के हम वापस लेंगे। और स्लिप स्टिच कर देंगे। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बना के और हम सिंगल crosia के साथ इस मैजिक रिंग में लॉक कर देंगे। इस तरह से। तो ये हमारा पफ इस तरह से बन जाएगा। अब हम इस पर तीन की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन की चेन बनाई और फिर दूसरा पफ हम इसी में बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, और इस तरह से निकालेंगे तो हमारे दो बच दो आ जाएंगे इस पर, और दोनों में से हम एक साथ निकाल देंगे। अब हम तीन की चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन की चेन बना के फिर से हम इस तरह से निकालेंगे इसमें, वापस लेंगे और लॉक कर देंगे। अब हम तीन की चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन और मैजिक रिंग में लॉक कर देंगे सिंगल crosia से। अब फिर तीन की चेन बनाएँगे हम। वन, टू, थ्री और नेक्स्ट वाला पफ बनाएँगे। इसी तरह से हमें चार पफ बनाने हैं। दो बन चुके हैं, दो और बनाएँगे। चार पफ हमने बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको, ये जो मैजिक रिंग का धागा जो एक्स्ट्रा बच रहा था उसे हम खींच देंगे। इस तरह से पूरा खींच देंगे हम इसको। अब इसको हम, ये जो पफ है इसकी चेन में हम इसको लॉक कर देंगे, स्लिप स्टिच, और यहाँ लॉक कर देंगे। अब इस धागे को हम कट कर देंगे, धागा हम पीछे सेट कर देंगे। और इसे कट कर देते हैं। ये इस तरह से बन के हमारे तैयार हो जाएँगे। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है और मेरे बताने का तरीका भी आपके पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। Thank you.